अगरवाल महासवा अलवर की और से 24 सितंबर से 26 सितंबर तक तीन दिवस से भव्य कारे करम आईजित किये जाएंगे अगरवाल महासबा के मंदरी रमेश सिंगल ने बताया कि 24 सितंबर को सुबा अगरवाल भवन के चारों मुख्य द्वारों पर धजरूहन के साथ कारे करम का विदिवत आगास किया जाएगा उसके बाद अगरवाल छात्रावास निर्मान दिन अगरवाल चिकिश शाले में धजरूहन किया जाएगा उसके बाद 11 बजे विशाल रक्तदान शिविर होगा इस रक्तदान शिविर में अगरवाल समाज के युवा बढ़ चड़का रक्तदान के लिए रक्तदान के लिए रजिस्टेशन करवाने अगरवाल धरमशाला में पहुँच रहे हैं जिसमें अगरवाल उच्च मादिमिक विध्याले के बालक बालिका विविन प्रकार की सांस्किते कलाकार्तियों के साथ अपनी प्रस्तूती करेंगे इसके बाद 25 सितंबर को अगरवाल उच्च मादिमिक विध्याले में प्रेशन मंच वे वाद विवाद परतियोगिता आई जितोगी वाद विवाद परतियोगिता में सीनियर वर्ग कक्षा 9 से 12 वी तक का रखा गया है जिसमें बड़ती जनसंक्या वर्दान या अभिशाफ विशे पर जूनियर वर्ग में कक्षा 6 से 8 वी तक के छातर भाग लेंगे इसके विशे मोबाईल वर्दान या अभिशाफ पर परतिभागी अपना पक्ष रखेंगे वहीं दोपेर 12 बजे महिलाओं के लिए लड़ू गोपाल म्यूजिकल चेर परतिव गिता होगी अध्यक्षिन दिनेश कुमार गुपता ठेकेदार ने बताया कि परतिभाशाली अगरवाल बालिक बालिकाओं का समान समारो अगरवाल धरमशाला प्राग्रण में रखा गया है जिसमें 2021 में कक्षा 10-12 में 90 परतिशत इसनाथ तक और 45 परतिशत बीएड में MD, MS, IIT, MBA की डिगरी प्राप्त करता है और राज्य प्रश्टास्टिय प्रश्टास्निक सेवा में चैनिप जिलार राज्य में राज्य इस तरिये खेलकूत प्रतियोगिता में विजेता खिलाडी को सम्मानित किया जाएगा प्रतिवा शाली बालक बाली काई अपना रजिस्ट्रेशन अगरवाल महासबा अलवर में करवा सकते हैं जैनती सयोजक अनिल वर्गर ने बताया कि नई अनाज मंडी में अगर ध्वजवय प्रतिकाय वित्रित की गई है 27 सितंबर को 4 बजे शोबय आत्रा अगरिसेन महाराज के रत के साथ विशाल जनसमू के साथ निकाली जाएगी सोबय आत्रा विवेका नंचौक त्रिपोलिया बजार से अगरवाल धरमशाला रात 8 बजे पहुँचेगी अगरवाल समाज बड़े ही धूमधाम से ना रहा है उसी के तहट अलवर में भी अगरवाल महासवा हर वर्ष की बातीस वर्ष भगवान का जनम दिन हम लोग सब लोग मिलके बड़े ही हरसुन लास के साथ मना रहे है और उसी के अंतरगत हम आप लोगों से भी अपेक्षा करते हैं आशा करते हैं कि आप भी इस जैन्ती में हमारा सहयोग करें इसी के संदग में आज ये पत्रकार संबेलन बोलाय गया है किस किस तरह के कारिक्रम है किस किस तरह के कारिक्रम है जैन्ती में हमारे बच्चों के लिए कारिक्रम है इस्कूल के बच्चों के लिए कारिक्रम है 24 तारिक को हमारी स्कूल का स्थापना दिवास है जिसके अंतरगत बच्चों अपना सांस्कृति के कारिक्रम प्रस्तुत करेंगे बच्चों के लिए रंगोली पृत्योगिता, महिलाओं के लिए मेंदी पृत्योगिता, म्यूजिकल चेयर, वाद विवाद, प्रशन्द मंच और मुख्य रूप से हमारे 24 तारिक को रगदान शिविल भी जहनती के उसर पर हम हमेशा की तरह इस बार भी रखेंगे दूसरा है 25 तारिक को पृतिबा शाली जो हमारे विद्यारती हैं उनका हम सम्मान समारो करते हैं तो 25 तारिक को शाम को 4 बजे सभी बच्चों का सम्मान समारो हैं 22 तारिक तक जो हमारे पृतिबावान बच्चे हैं वो अपनी प्रिविष्टियां अधरवाल महासवा में जमा करा सकते हैं ये मैं आपके माध्यम से धरोयर पहुंचाना चाहता हूँ बच्चों को ये ध्यान रहना चीजिए कि अपनी प्रिविष्टियां 22 तारिक तक पहुंचा है मेरा नाम रमेश सिंगल है 26 तारिक को भवे शोबय आत्रा निकाली जाएगी जिसके अंदर मत्रा ब्रिंदावन से जहांकिया आ रही है जो कि अलवर में पहली बार आप लोगों को देखने को मिलेगी भगवान का रत बड़े ही सुन्दर रूप से सजाय जाएगा और हम सब लोग बजार में उनके स्वागत की तैयारी में लगे हुए है भगवान की जगे जगे स्वागत होगा भवे रूप से जहन की मनाएगे यह प्रेस कॉंफरेस अबसे जो है महारा जाग्रिसान जहन की के उप्लक्ष में ही बिलाई गेगी प्रोग्राम हमारे 24 सारीक से प्रोग्राम हमारे चलू है सुछे 8 बजे से चार गेड इस घबान के अंदर घंडकरा जहन कीए जबान जहन गेडै जहन की जो है जहत्रवास और चिकिष्चान लिटा ज्यार्वजे जू है जो तीन बस तक चलेगा और इसमें हमार को करीब लगबक तार्गेट जो हमने लिया है असी से सो उनिट के लगबक और ज्यादा भी हो जाए तो यह अलग चीज है बाद रंगोली प्रत्योकता हैं मेंधी प्रत्योकता हैं लेडीजों के लिए भी रखा गया है और शाम को जो है अग्वाल उच्वाद में विद्याले में सांस्कृतिक प्रोग्राम रखा है जो विद्याले स्थापना थी उसके रूप में मनाई जाएगा